हेलो फ्रेंट्स, तो आज की हमारी स्टोरी एक ऐसे कैट के बारे में है, जो अपने मालिक से बिछड़ कर एक दूसरी सिटी में पहुँच जाती है, और वहाँ उसका सामना एक ऐसे दोस्त से होता है, जो उसे लाइफ जीने का एक निया तरीका सिखाता है, तो मूवी की शु उससे बताती है कि इस बार उनके पेट पर बहुत सारी स्टोबेरिस लगी है, और वो इन में से कुछ उसकी तादी को भेजना चाती है, रे बैग लेकर वहाँ के लिए निकलने लगती है, और देखती है कि रुडॉल्फ भी उसके साथ आना चाता है, लेकिन वो उसे घर प उसकी एक नहीं सुनता, और एक पेड़ की मदद से छट पर चड़ जाता है, वहाँ वो एक पहाड और उस पर चलती कुछ केबल कार्स को देखता है, और सोचता है कि बाहर की दुनिया तो बहुत ही खुबसूरत है, तब ही उसकी नजर गेट पर पड़ती है, जिसे रे की म शायद खुला चोड़ गई थी, और वो इसका फायदा उठा कर वहाँ से बाहर निकल जाता है, तोड़ी दूर पर उसे रे नजर आती है, लेकिन इस से पहले कि वो उस तक पहुँच पाए, एक साइकल से टकरा कर वो एक फिश बॉक्स में गिर जाता है, शोप के मालिक को लगता है कि वो शायद उसकी मचलिया चुराने आया है, और उससे बचने के लिए रुडॉल्फ एक ट्रक की और छलांग लगाता है, तब ही शोप के मालिक की फैंकी हुई जाड़ू उससे आकर लगती है, और इससे वो भ्योश हो जाता है, आग खुलने पर वो देखता है कि ट्रक उसे सीटी से बहुत दूर ले आया है, और थोड़ी ही देर में वो ट्रक अपने डेस्टिनेशन तक पहुँच जाता है, रुडॉल्फ वहां से निकल कर भागने लगता है, और देखता है कि यहां तो हर तरफ बहुत भीड है, तब ही एक आवाज उससे पूछती ह कि लगता है तुमें एक स्ट्रे कैट हो, जो इस सीटी में पहली बार आये हो, और रुडॉल्फ देखता है कि सामने एक बड़ा सा टॉम कैट खड़ा हुआ है, वो कैट रुडॉल्फ से उसकी फीश मांगता है, वरना उसके लिए बहुत बुरा होगा, और ये सुनकर रु पूछता है कि आकिर तुमें किस बात की जल्दी है, रुडॉल्फ उसे अपनी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अपने मालिक से बिछड़ गया है, और साथ ही उस कैट से उसका नाम पूछता है, इस पर कैट उसे बताता है, वैसे तो मेरा नाम गोटा लोट है, लेकिन लोग उसे बहुत दूर है, और तुमें वापस जाने के बारे में भूल जाना चाहिए, रुडॉल्फ ये सुनकर उदास हो जाता है, कि अब भला वो अपने घर वापस कैसे जा पाएगा, और ये देखकर टाइगर उसे अपने साथ टेमपल में ही रख लेता है, अगली सुबा व से बहुत डरती है, फिर वो लोगे कैफे के बाहर आते हैं, जहांकि वरकर टाइगर को अच्छे से जानते थे, और वो उन्हें धेर सारा खाना देते हैं, इसी तरह वो एक एक करके कुछ और जगा भी जाते हैं, और रुडॉल्फ नोटिस करता है, कि हर कोई टाइगर को अ अतलब है, तब रुडॉल्फ कहता है कि तुम इनसानों को बहुत अच्छे से जानते हो, और ऐसा लगता है, जैसे तुम भी कभी एक पाल्तु कैट थे, ये बाट टाइगर को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, और वो रुडॉल्फ को वहीं छोड़ कर चला जाता है, नहीं वो उसे डैविल नाम के डोग के बारे में भी बताता है, जो टाइगर का पुराना दुश्मन है, और माना जाता है कि इससे खतरनाफ डोग पूरी सीटी में नहीं है, प्रुडॉल्फ को अभी भी लगता है कि टाइगर तो एकदम शानत और अच्छे नेचर वाला है और तब बकुसे एक स्टोरी सुनाता है कि कैसे एक डोबर मैन ने सीटी में आतंक मचा रखा था और इससे कैट्स का जिनम मुश्किल हो गया था, लेकिन टैगर ने अकेले ही उससे पंगा ले लिया और उस डोबर मैन की बहुत पिटाई की, उसने उसका एक कान भी काट डा और धमकी दी कि अगर वो फिर से यहां दिखाई दिया तो वो उसका दूसरा कान भी काट डालेगा, बकुसे ये भी बताता है कि टैगर भी पहले एक पालतू कैट था और ये सुनकर रुडॉल्फ को बहुत कुछी होती है कि उसने टैगर के बारे में सही सोचा था, आगे ह उसे वापस टैपल में आते हुए देखते हैं, जहां वो टैगर से उसकी फाइट के बारे में पूछता है, टैगर को ये सुनकर बहुत गुसा आता है कि रुडॉल्फ इन सब बातों को मजाप में ले रहा है, और वो उसे समझाता है कि एक स्ट्रे कैट को सर्वाइब करने में बहुत मुश्किल आती है, और तुम जैसी पाल्तु कैट ये कभी नहीं समझ सकती, तब यूडॉल्फ उसे पताता है कि बग ने मुझे तुमारी सारी सच्चाई बता दी है कि कैसे तुम भी एक टाइम पर एक पाल्तु कैट थे, और ये सुनकर टैगर उसे अपने साथ चलने को कहता है, और उसे अपने मालिक का पुराना घर दिखाता है, जो डैविल के घर के बगल में ही बना हुआ है, पता चलता है कि उसका मालिक अब अमेरिका शिफ्ट हो गया है, लेकिन जाने से पहले वो उसे इंसानों की भाशा को पढ़ना सिखाना चाहता था, ताकि वो अकेले भी याँ सर्वाइव कर सके, इसके लिए उसने बहुत मैनत की, और जल्दी ही वो इंसानों की लेंग्विज को पढ़ना सीख गया, रुडॉल्फ उससे इसके फायदे के बारे में पूछता है, और टाइगर बताता है कि वैसे तो इसके बहुत से फायदे हैं, लेकिन सबसे अच्छा है इंसानों के मेन्यू को पढ़ पाना, जिससे पता चल जाता है कि आज कहां कौन सी डिश बनने वाली है, वहां से निकलते वें उनका सामना टैविल से होता है, जो टाइगर का मज़ाब उडाने लगता है, कि शैद तुम यहां खाना डूडने आए और चाहो तो मेरा बचा कुछा खाना खा सकते हो, टैगर को यह बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो बिना कुछ कहीं वहां से चला जाता है, रुडोल्फ को भी डैविल की बात बहुत बुरी लगती है, लेकिन टैगर उसे बताता है कि एक टाइम पर हम दोन कर दिखाता है, वो आखे बंद करके उन्हें इमेजन करने को खहता है, और देखते ही देखते वो एनिमल्स की दुनिया में पहुँच जाते हैं, जहां टैगर एक के करके उन्हें सभी एनिमल्स के बारे में बताता है, रुडोल्फ उसे ये स्किल खुद को भी सिखाने को और टैगर उससे प्रोमिस लेता है कि वो इसे बीच में छोड़कर नहीं जाएगा, उस दिन से वो रुडोल्फ को सिखाना शुरू कर देता है, और दिखाता है कि कैसी उसने एक टीचर को अपना दोस्ट बनाया हुआ है, जिसके थूर वो स्कूल की लाइब्रेरी तक जा स लगता है, ऐसे ही एक दिन रुडोल्फ की नजर लाइब्रेरी में चल रहे टीवी पर जाती है, जहां उसे अपनी सीटी का पहाड और वो केबल स्कार दिखाई देती है, और वो टैगर को पताता है कि मेरी ओनर इसी सीटी में रहती है, टैगर देखता है कि ये तो जीफू सीटी के बारे में है, और वो एक गलोब पर रुडोल्फ को उसकी लोकेशन दिखाता है, रुडोल्फ को डिस्टैंस के बारे में कोई नोलेज नहीं थी, और उसे लगा कि जीफू सीटी तो इस जगा से बहुत करीब है, लेकिन टैगर उसे समझाता है कि ये तो बस एक नक ट्रक है, और वो बक को लेकर उसे बचाने निकल पड़ता है, किसमस से वो ट्रक थोड़ी दूर जाकर एक जगा रुख जाता है, और टैगर देखता है कि रुडोल्फ अंदर जमा पड़ा है, वो किसी तरह उसे वहाँ से बहार निकाल लाते हैं, और टैगर बरफ तोड़ तर उसे अजाग करता है, उसे रुडोल्फ पर बहुत कुस्सा आता है, कि ये जल्द बाजी तुमारी एक दिन जान लेकर रहेगी, और रुडोल्फ को भी अपनी कलती का एसास हो जाता है, इसी तरह काफी टाइम बीच जाता है, और एक दिन उन्हें जीफू जाने वाली रुडोल्फ का एक पोस्टर मिलता है, वो सब लोग उस पोस्टर वाले एड्रिस पर जाते हैं, जहां पता चलता है कि बस यहां से कल सुबा निकरने वाली है, बग को लगता है कि आज उन्हें एक फेरवल पार्टी करनी चाहिए, और वो रुडोल्फ से उसकी फेरवल डि कही नजर नहीं आता, और तभी बग उसे पताता है कि टाइगर अपने पुराने घर में घायल पड़ा हुआ है, क्योंकि उसकी और डैवल के बीच लडाई हो गई थी, रुडोल्फ तुरंट उसे चेक करने जाता है, और वो देखते हैं कि उसकी बोड़ी में कोई हलचल न आता है, और यहां बग से पता चलता है कि टाइगर टैविल से थोड़ा मेट मांगने गया था, ताकि वो रुडोल्फ की विश को पूरा कर सके, लेकिन डैवल ने इसका कलत फायदा उठाया, उसने पहले तो टैगर की बहुत इंसर्ट की, और फिर अचानक उस पर अटैक क कर दिया, रुडोल्फ को यह सुनकर बहुत दुख होता है, क्योंकि उसे लगता है कि यह सब शायद उसी के कारण हुआ है, तब ही टीचर आकर उने बताता है कि टाइगर की जान बच गई है, लेकिन दो हफते के लिए उसे रेस्ट करना होगा, वो उसे और रुडोल्फ को अपने घर ले आता है, जहां टाइगर कहता है कि मैं तो तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ना चाहता था, लेकिन अब तुम्हें वो सफर अकेले ही तै करना होगा, रुडोल्फ पी अपने केर करने के लिए उसका थैंक्स बोलता है, और तब ही बगकुने बताता है कि बस अपनी location पर पहुँचने वाली है। वो दोनों एक दूसरे से अलवीदा लेते हैं। लेकिन Rudolph बाहर आकर कहता है कि पहले मैं उस devil नाम के monster को सबक सिखाना चाहता हूं। वो devil के पास आकर उसे challenge करता है और कहता है कि मैं यहां tiger का बदला लेने आया हूं। डैविल गुसे में उस पर attack कर देता है और ऐसा लगता है जैसे Rudolph ने अपने लिए मुसीबत मोल ले ली है। लेकिन डैविल उसके size और flexibility का मुकाबला नहीं कर पाता और भागते हूँ एक pool में जा गिरता है। वो देखते हैं कि डैविल को तैरना बिलकुल नहीं आता और उसे बचाने से पहले वो promise लेते हैं कि आगे से वो किसी को bully नहीं करेगा। फिर वो एक stick पकड़ कर उसके help करते हैं और Rudolph उसे बोन करता है कि अगर अगली बार ऐसा क्या तो मैं तुम्हारे कान काट डालूँगा। रूडॉल्फ वापस टाइगर के पास आता है और कहता है कि जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते मैं तुम्हें छोड़तर कहीं नहीं जाऊंगा। इसी तरह कुछ होड़ टाइम भी जाता है और हम देखते हैं कि टाइगर भी अब पहले से बहतर हो गया है। फिर एक दिन बग आकर उने बताता है कि टाइगर के मालिक के घर की जगा एक नया घर बन रहा है और वो लोग उसे चेक करने जाते हैं। उसे माफ्य मांगना चाहता है। रुटोल्फ भी ऐसा ही करता है और टाइगर भी उसकी बात मान जाता है। फिर वो उसे एक शौब तक लेकर जाता है और बताता है कि यहां से गाड़ी हाईवे तक जाने वाली है और तुम उसकी मदद से अपने घर जा सकते हो। टूटोल्फी सुनकर थोड़ा उदास हो जाता है लेकिन टाइगर कहता है कि मैंने तुम्हें लाइफ के बारे में बहुत कुछ सिखाया है और मुझे उमीद है कि तुम मुझे डिसेपॉइंट नहीं करोगे। आगे वोसे गाड़ियों के नंबर प्लेट्स करना सिखाता है ताकि वो जान सके कि कौन सी गाड़ी किस सिटी की है और उसी हिसाब से उन्हें चेंज कर सके। उस रात वो डैविल के यहां एक पार्टी करते हैं जहां टाइगर सब को बताता है कि वो भी अपने मालिक के पीछ बहुत दुख होता है कि वो एक बार फिर अपने दोस्त को नहीं खोना चाता लेकिन टैगर की खुशी के लिए वो मान जाता है अगले दिन रुडोल्फ अपनी जर्नी शुरू करता है और हम देखते हैं कि नंबर प्लेट पढ़ने से उसे बहुत हैल्प मिल रही है फिर अ सोचकर वो एक बार फिर आगे बढ़ने लगता है तब ही उसे वो पहाड और वो केबल कार नजर आती है और वो समझ जाता है कि वो अपनी सिटी में आ पहुचा है वहां से भागता हुआ वो सीधा अपने घर आता है लेकिन देखता है कि वहां तो उसके जैसी ही एक और जिसे रे एक साल पहले ही लाई है और वो असर्ण में रुडॉल्फ का ही छोटा भाई है उसका भाई बताता है कि कैसे रे की फैमिली बस एक ही कैट अफोर्ड कर सकती है और ये सुनकर रुडॉल्फ को बहुत दुख होता है फिर वो वहां से जाने का प्लैन करता है और कोई नजर नहीं आता और उसे लगता है कि टाइगर शायद अमेरिका चला गया है ये सोचकर वो उदास हो जाता है और तब ही हम देखते हैं कि टाइगर और बख वहाँ उससे मिलने आए हैं रुडोल्फ उसे देखकर बहुत खुश होता है और बताता है कि अब मैं तुम्हे चोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा और ये कहतर वो रोने लगता है आगे टाइगर उसे बताता है कि मैं तो अमेरिका जाने ही वाला था लेकिन फिर मुझे पता चला कि मेरा मालिक सिटी में वापस आ गया है और ये घर भी उसने अपने लिए ही बनवाया है टाइगर का मालिक भी उसके दोस्तों को देखकर बहुत excited होता है और राग को उनके लिए एक party arrange करता है यहीं वो लोग devil को भी देखते हैं जिसने अपतैरना सीख लिया है और ये देखकर उनको बहुत अच्छा लगता है टाइगरूट ओर्फ से कहता है कि stray होने या ना होने से कोई फर्फ नहीं पड़ता बस अच्छे दोस्तों का साथ होना चाहिए और इसी के साथ हमारी ये movie खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये movie पसंद आई हो तो प्लीज हमें like और subscribe करना ना भूले Thank you